आज मैं दोस्तों आपको बहुत ही बढ़िया नाश्ता बना के बताने वाली हूँ और ये बना है नाश्ता दोस्तों चावल से। जी हाँ दोस्तों, आपके घर में काफ़ी बार चावल एक्स्ट्रा बन जाते हैं और काफ़ी बार बच जाते हैं। तो आप बचे हुए चावल से या फिर आप फ्रेश चावल से भी आप ये नाश्ता बना सकते हैं। तो वीडियो को आपको पूरा देखना होगा और आपको ये नाश्ता बहुत ही पसंद आने वाला है, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूँ ज्योति। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मेरे पास चावल हैं। ये मेरे पास रात को ज़्यादा बन गए थे चावल, तो वही चावल मैंने लिए हैं, इसको मैंने फ्रिज में रख दिए थे। तो अब चावल को करेंगे क्या, तो दोस्तों इसी चावल से ही मैं नाश्ता बनाऊंगी। यहाँ पे मेरे पास थोड़े से ज़्यादा क्वांटिटी में चावल हैं, आपके पास जितने भी चावल हैं उसी से आप नाश्ता बना लीजिए। तो ये चावल को मैंने ग्राइंडर में डाल दिया है, जार में डाल दिया है, ग्राइंडर में मैं इसको पीसूँगी। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से मैंने डेढ़ कप के करीब मेरे पास चावल होंगे। इसमें पानी डाल के इसको बारीक फाइन पेस्ट बना लेंगे। पानी जितना लगेगा आप बीच बीच में चेक करते रहिए, इसमें थोड़ा पानी ज़्यादा लगता है। यहाँ पे मेरे को आधा कप के करीब पानी लग गया है। तो इस तरह से आपको गाढ़ा पेस्ट बनाना है। पानी इसको पीसते समय थोड़ा ज़्यादा लगता है, तो आप बीच बीच में पानी डाल डाल के पीस लीजिए। आप इस तरह से स्मूथ फाइन पेस्ट बना लीजिए। इसको मैं एक बाउल में निकाल लेती हूँ। देखिए दोस्तों, ये आपको लग भी नहीं रहा होगा, ये चावल से बना हुआ पेस्ट है। तो इसी से ही मैं नाश्ता बनाऊंगी। आधा कप के करीब मैंने इसमें सूजी डाली है, तो आपको सूजी डालनी है और मिक्स कर देना है। देखिए, और इस बात का आप ध्यान रखें दोस्तों, इस बैटर को आपको थोड़ा सा थिक रखना है, गाढ़ा ही बैटर बनाना है। और यहाँ पे पानी डालेंगे। पानी कितना डालेंगे मैं आपको बताऊंगी आगे। थोड़ा थोड़ा करके डालिए पानी, नहीं तो आपका बैटर जो है गीला हो सकता है। तो इस तरह से पानी डाल के मिक्स कीजिएगा। देखिए अभी भी हमारा बैटर जो है गाढ़ा है, तो अभी इसमें मैं पानी और डाल दूंगी। मिक्स करेंगे। बैटर हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। देखिए आधा कप के करीब पूरा पानी लग गया है दोस्तों। अच्छा सा गाढ़ा बैटर हमको बनाना है। पानी आपका कम ज़्यादा हो सकता है। अब बैटर हमारा तैयार है। आधा चम्मच इसमें नमक डाल देंगे। और यहाँ पे मैंने आधा जो कैप्सिकम है उसको मैंने कट करके रखा है, शिमला मिर्च को कट करके रखा है, बारीक कट करके रखना है, इसको डाल देंगे। और यहाँ पे मैंने एक प्याज बारीक कट करके रखी है, इसको भी डाल देंगे। आप इसमें कोई भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़े से हरे धनिया डाल देंगे।
और धनिया को मैंने कट करके रखा है। आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डाल देंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मिक्स कर देंगे और हमारा ये बैटर तैयार हो जाएगा। और गाढ़ा आपको बैटर रखना है, इस बात का आप ध्यान ज़रूर रखें। अभी बैटर हमारा तैयार है। अभी मैं इसको 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी। देखिए दोस्तों, बहुत ही गाढ़ा है, इस तरह से हमको कंसिस्टेंसी चाहिए है। अब इसको 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे रेस्ट के लिए। अब चलिए यहाँ पे मैं तड़का तैयार कर लेती हूँ। गैस पर मैंने एक पैन रखा है, तड़का पैन, और उसमें एक से डेढ़ चम्मच ऑयल डालेंगे और यहाँ पे आधा चम्मच मैंने राई डाली है। गैस की फ्लेम आपको मीडियम रखना है। राई को तड़कने देंगे और अभी मैं इसमें डाल दूँगी हरी मिर्च। तो यहाँ पे मैं छोटा सा एक तड़का तैयार कर रही हूँ। इससे जो है हमारा जो नाश्ता है बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगा। थोड़े से करी लीव्स डाल देंगे और चलाएँगे। अब तड़के में मैं थोड़ा सा हल्दी डाल दूँगी। वन फोर टेबल स्पून के करीब मैंने हल्दी डाली है। हल्दी पूरी तरह से ऑप्शनल है। अब देखिए तड़का हमारा थोड़ा सा ठंडा हो जाए और अभी हमारे बैटर को 10 से 15 मिनट हो गए हैं और अभी देखिए इसमें मैं जो है तड़का डाल दूँगी और मिक्स कर देंगे। हल्दी से क्या है, बहुत ही अच्छा कलर आ जाता है। तो दोस्तों इसलिए मैंने हल्दी डाली है। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं और अच्छे से आपको मिक्स कर देना है। देखिए अभी बैटर मुझे पतला लग रहा है तो मैं थोड़ा सा सूजी डाल के और गाढ़ा बैटर कर लूँगी। अब मैं यहाँ पे आधा चम्मच के करीब इनो डाल देंगे और यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल देंगे और मिक्स करेंगे। और आपको एक से दो मिनट के लिए मिक्स करना है इनो डाल के। देखिए अच्छे से ताकि बैटर में इनो मिक्स हो जाए। एक से दो मिनट के लिए आप इनो डाल के ज़रूर चलाएँ। तो देखिए हमारा बैटर तैयार हो गया है। दोस्तों अगर आपको ये बैटर पतला लग रहा है तो आप इसमें सूजी डाल के बैटर को और गाढ़ा कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं बना रही हूँ नाश्ता अप्पे के सांचे में। तो देखिए इस तरह से अप्पे का आपके पास सांचा होगा, इसको आप गैस पर रख दें और गर्म होने दें, इसमें ऑयल डाल दें और गैस की फ्लेम आपको मीडियम रखना है। इस तरह से आपको बैटर को डाल देना है। दोस्तों मैं एक बार आपसे फिर कह रही हूँ, अगर आपके अप्पे बिगड़ते हैं या कुछ बैटर पतला लगता है तो ये बैटर पतला होने के कारण होता है। तो आप चाहें तो इसमें सूजी डाल के बैटर को गाढ़ा कर लें और इस तरह से आप फिल कर दीजिए और ऊपर से ऑयल डाल देंगे और इसको कवर कर देंगे दस मिनट के लिए। देखिए अभी दस मिनट, पाँच से दस मिनट लगेंगे दोस्तों, आपको बीच में चेक करते रहना होगा ताकि ये नाश्ता जल ना जाए। तो देखिए कितने बढ़िया हमारे चावल से अप्पे बन के तैयार हो रहे हैं। इस तरह से हम पलट देंगे, सभी अप्पों को पलट देंगे और फिर कवर कर देंगे थोड़ा सा ऑयल डाल के।
देखिए, ऑयल ज़रूर डालें, इससे अप्पे आपके बिल्कुल चिपकेंगे नहीं। तो अभी मैं कवर कर दूँगी सिर्फ एक मिनट के लिए। फिर चम्मच से थोड़ा सा प्रेस करेंगे और एक बार मैं चेक कर लूँगी। तो देखिए हमारे अप्पे हो गए हैं। अप्पे आप जब भी बनाएं बीच-बीच में चेक करते रहें, नहीं तो आपके अप्पे जल सकते हैं। इस तरह से मैं निकाल लूँगी। कितने बढ़िया हमारे अप्पे बन के तैयार हो गए हैं। तो देखिए दोस्तों, ये सिर्फ बने हैं चावलों से। तो मैंने बाकी अप्पे भी बना लिए हैं। कितने बढ़िया हमारे अप्पे बन के तैयार हो गए हैं दोस्तों। और कोई कहेगा कि ये बचे हुए चावल से बना हुआ नाश्ता है, दोस्तों किसी को पता ही नहीं लगेगा। तो आप इस तरह से बचे हुए चावल का अच्छा यूज कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। मेरे कहने पे आप एक बार इसको ज़रूर बना के देखिए, बहुत ईजी है। और और ये नाश्ता आपके बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाला है। अगर आपके पास चावल बच जाते हैं तो सुबह ये आप नाश्ते में बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। नमस्कार दोस्तों।